नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ और सज्जनों, मई का महीना वृष राशि वालों के लिए किस प्रकार से रहने वाला है, क्या-क्या यहाँ पर सुखद परिणाम होंगे, क्या-क्या परेशानियां आ सकती हैं, कब कब परेशानियां आ सकती हैं, कौन-कौन सी तिथि कैसी रहेगी, ये सारी जानकारियां आपको देंगे। वैसे तो आपके दसम स्थान के अंदर shani विद्यमान है, मूल त्रिकोण के हैं, जिनकी नौकरी के लिए जो इंतजार कर रहे हैं उनकी नौकरी लगना, उनकी संभावना या संभावित जो है वो है, नौकरी लग सकती है, कोई उन्नति हो सकती है, राजकीय लाभ कोई आपको जो है प्राप्त हो सकता है। लेकिन यहाँ पर विद्यमान shani आपके माता के स्वास्थ्य के प्रति और आपकी प्रॉपर्टी के प्रति कुछ अच्छे परिणाम नहीं देंगे। और इसके साथ ही rahu आपके द्वादश स्थान में है, तो कोई भी आपके साथ चीटिंग, धोखा कुछ भी हो सकता है, तो उसके प्रति आपको सावधान रहें। rahu यहीं से बैठ करके प्रॉपर्टी के ऊपर भी देख रहे हैं, तो जो परिणाम shani देने वाले हैं उसी प्रकार का परिणाम rahu भी देंगे। तो आपको चाहिए rahu की शांति आपको जरूर करनी चाहिए, rahu का उपाय आपको जरूर करना चाहिए। किसी भी कुशल ज्योतिषी से या विद्वान से जानकारी लेकर के उसका उपचार करें। बृहस्पति आपके बारहवें ही स्थान के अंदर विद्यमान हैं, तो अच्छे कामों के अंदर इसमें खर्चे भी आपके होंगे, चाहे वो खर्चे प्रॉपर्टी के लिए हो सकते हैं, संतान के लिए हो सकते हैं, संतान की पढ़ाई के लिए हो सकते हैं, संतान के विवाह आदि के लिए हो सकते हैं। ये जो है संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं। अब यहाँ आपको प्रतिदिन के हिसाब से जो है दैनिक फलादेश में देने का प्रयास कर रहा हूँ। पहली तारीख आपके लिए नुकसानदायी रह सकती है, इसलिए उस समय पर पहली तारीख को कोई भी नया कार्य या देन लेन आप ना करें। 2 तारीख, 3 तारीख, 4, 5, 6 तारीख, 7 और 8 तारीख तक आपके लिए बहुत अच्छे जो हैं वो परिणाम होंगे। बहुत अच्छे परिणाम होने का अभिप्राय ये है कि उसके अंदर आपके परिवार में अच्छा माहौल जो है ये देने वाले हैं, धन का आगमन, खुशियों का आगमन, ये सब कुछ इस समय पर आपको जो है मिलने वाला है, तो उसका आप लाभ उठाएं। 9 तारीख और 10 तारीख ये थोड़ा शारीरिक कष्टों को देने वाला है, तो उसके प्रति आपको जागरूक रहना चाहिए। कहीं की यात्रा हो तो उसको स्थगित करना चाहिए और चंद्रमा का दान करना चाहिए।
अब इसके साथ 11, 12, 13, 14, 15 और 16 तारीख तक ये आपके लिए सुखद, सरकारी कामों के लिए भी ये बढ़िया रहेंगे। अगर कोई फॉर्म भरना है या किसी अधिकारी से मिलना है या किसी राजनेता से मिलना है तो इस समय पर आप लाभ उठा सकते हैं और अनायास धन की प्राप्ति भी इस समय पर उसकी भी संभावनाएं बनेगी। तो इसके साथ साथ अब मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं कि 17, 18 और 19 तारीख ये आपके लिए नुकसानदायी रह सकती है। तो उस समय पर कहीं की भी यात्रा हो तो उसको भी स्थगित करें, देन लेन हो तो उसको भी स्थगित करें, क्योंकि इस समय पर दिया हुआ धन कहीं पर भी रुक सकता है, उसमें विवाद पैदा हो सकता है। लेकिन 20, 21, 22, 23, 24, 25 और 26 ये तारीख हैं आपके लिए हर प्रकार से, चाहे वो स्वास्थ्य के हिसाब से है, धन के हिसाब से है, परिवार के हिसाब से है, भाई बंधुओं के हिसाब से है, हर क्षेत्र के अंदर आपको जो है लाभ और खुशियां प्राप्त होंगी। लेकिन उनतीस, यहाँ पर 27 और 28 तारीख ये आपको थोड़ी सी चिंताजनक रह सकती है, लेकिन 29, 30 और 31 तारीख आपके लिए बहुत सुंदर और सुखद परिणाम देंगी। चाहे वो विद्यार्थी हैं, चाहे वो गृहस्थी हैं, चाहे वो व्यापारी हैं, सबके लिए अच्छा परिणाम देने वाली हैं। बाकी और जानकारियों के लिए ये नंबर हैं, इनके ऊपर आप संपर्क स्थापित करें, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लें, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करें और आप जो भी लाभ उठाना चाहते हैं वो उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.